नमस्कार, स्कूल विद्याती चानल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत, मेरा नाम है सोनाली जाधा। स्कूल विद्याती ये चानल खास करके स्कूल गोइंग स्टुडंट्स और उनके पैरेंट्स के लिए बनाया गया है ताकि उनको पढ़ने में थोड़ी हल्प हो जाए। स्टांट करते हैं सबजेक्ट है हिंदी, स्टैंडर है टैंथ मतलब स्सी बोर्ड है, यर है 2020 और बोर्ड है महाराष्रा। सो आज हम देखने वाले हैं पोयम नंबर 4 इदर गल्दी से वन हुआ है मेरा तो पोयम नंबर ये 4 है मन और मन ये पूरक पठन है। इस तरह से आपको आपके टैक्सबुक में ये पोयम दिखाई देती है। जिन बच्चों के पास टैक्सबुक नहीं है तो उनको मैंने कैसे डाउनलोड करना है किताबों को इबाल भारती से इसका एक वीडियो बनाया है वो आप देख लीजे और वीडियो देखने के बाद पीडियेफ डाउनलोड कर लिजे उस किताब का ठीक है तो पूरक पठन है ये हम जानेंगे इनके कवी के बारे में विकास परिहार नाम है देखिए कवी और लेखक जो भी होते हैं उनके नाम आप पहले से ही फ्री टाइम में यांत करना शुरू कीजे ताकि वो प्रॉबल दिया है उनका परिचय दिया है कि विकास परिहार ने 2000 से 2006 तक भारतिय वायू सेना को अपनी सेवाय दी है फिर पत्रकारिता के शेत्र में उतरने के बाद रेडियो से जुड़े है वो साहित्य में विशेश रूची होने के कारण आप नाट्य गती वीडियो से भी कर्छी ठीट के मुड़े हुए है सो अलग अलग का शेत्र में यह यह जो लेकखक है विकास परिहार इनका कार्य है इनका जन्म हुआ है गुना में मध्य प्रदेश कि अगेदेखेंगे इस पद्य के संबन्दी क्या है हाई कुम क्या चीज होती है तो आपकी यह कविता है और ही मन सबस्क्राइब कीरिट का उसको हाई को बोला जाता है और यह जपान की जैपानी लोग इस तरह से पोयम लिखते है तो उसी का प्रकार यहांपना दिया है हाइकू क्या होता है हाइकू angre small poems होती है चोटी-चोटी poems जिसमें बहुत सारा भावारत होता है hidden meaning बहुत होता है इसके अंदर और यह होती है वो हिंधी साहित्यम में भी बहुत प्रसीद हो चुके यह जो प्रकार है आइकू प्रकार और 5 साथ पाज is equal to 17 वरण इसमें होते हैं मतलब 17 अक्षर का एक स्टांजा आपका होता है यहाँ पर आप गिन सकते हैं आगे हम लोग गिन के देखेंगे भी प्रस्तुत हाइकू में कवी ने अपने अनुभव और चोटी-चोटी विभिन घटनाओं को अर्थवाही सीमित काज परिहार जी जो है उन्होंने छोटे-छोटे शब्दों में बहुत ही जो बड़ा अर्थ है वो आपको बताया है उनके अनुभव बताए है तो आपका यहाँ देखिए 575 यहाँ पर देखिए यह 5 है अक्षर यह 7 अक्षर है और यह 5 अक्षर है तो आप पूरा सभी ज में क्योंकि यह जरूरी है जब भी आपको रशग्रहन आता है वह वाला जो प्रश्न होता हो तो इसके लिए जरूरी होते हैं यह सब बाते और आप इंट्रोडक्शन में भी यह अगर लिखते हो तो आपका थोड़ा इंप्रेशन हो जाता है जो टीचर होते हैं उनके उपर यह बात ध्यान में रखिए सो स्टार्ट करते हैं हम लोग गना अंधेरा चमकता प्रकाश और अधिक देखिए स्टार्टिंग में मैं आपको एक चित क्लियर करूंगी कि यह पोयम छोटी है तो आपको लगेगा नहीं इसका मेनिंग भी छोटा सा ही होगा पर ऐसा होता नह होता है तो कवीदा जितनी छोटी उतना उसका मीनिंग गहरा होता है ठीक है तो यह बात आपके माइंड मैप सेट कीजे सो यहां पर हम मीनिंग भी देखेंगे दोनों ही जरूरी है घना अंधेरा मतलब जब घना अंधेरा हो जाता है सब जगह पे तो चमकता प्रकाश प्रकाश हमें सबसे ज्यादा महसूस होता है तो यही बाद यहां पे जो कवी है जो विकास जी है उन्होंने हमें समझाई है कि जो प्रकाश का महत्व होता है वो अंधेरे से ही पता चलता है मतलब यहां पे हीडन मीनिंग यह लेना है आपको कि जीवन में जब दुख होता है दुख यानि कि क्या एक प्रकार का हमारा अंधेरा हमारे लाइफ में अंधेरा चा जाना मतलब ही क्या होत समझ में नहीं आती, जब आपको एक्जाम में कम मार्क्स आते हैं, और उसके बाद आप बहुत अच्छे से महनत करते हैं, और बाद में जब आपको अच्छे मार्क आते हैं, तो आपको बहुत ही जो चीज है, वो चीज वो आपको ज्यादा सैटिस्फाइ करती है, तो दुख के बाद आने वाला जो सुख होता है वो ज्यादा आपको क्या करता है happiness देता है वैसे ही अंधेरे में अगर प्रकाश की किरण आती है अगर प्रकाश चमकता है तो वो क्या कहोता है हमारे लिए बहुत ही अधिक होता है I hope आप understand करेंगे इस चीज को ठीक है यह पोयम से पढ़ने के लिए या education के purpose के लिए आप ना लीजिए इसका जो meaning है वो हमारी life के बारे में भी है यह चीज आपको आपकी पूरी life के जरनी में आपको कभी ना कभी महसूस होगी जब आप negative होंगे motivation के आपको जरूरत होगी तो यह जो पोयम है वो आपको ज्यादा आपके life में motivate करेगी तो उसे बहुत ही अच्छे से पढ़िए और सुनिए ओके आगे जाते हैं करते जाओ पाने की मत सोचो जीवन सारा यहाँ पे एक दूसरा हमें moral सिखाया है कभी ने एक अच्छे बात सिखाई है कि करते जाओ मतलब आपका जो भी काम है आपका जो भी करम है वो आपको करना है पाने की मत सोचो मतलब अगर मैं यह करूंगा तो उसके बाद मुझे कुछ return में मिलेगा इस बात से कोई काम मत स्टार्ट कीजिए जीवन सारा मतलब आपका जो पूरा जीवन है पूरे जीवन भर में आपको यह formula याद रखना है कि आपको कोई भी कार्या है जो आपका है जो आप कर सकते हो तो वो आपको करना है यह कार्य करने के बाद मुझे यह return मिलेगा इसके लिए मैं कार्य कर रहा हूँ ऐसे बात आपको बिल्कुल नहीं सोचनी है किसी की help हो तो आपको बिना स्वात के करने चाहिए ऐसा बहुत हमारे ग्रंथों में लिखा है कि अगर हम लोग अच्छा करेंगे तो हमारे साथ अच्छा होगा तो सिफ ऐसे सोच के आप मत चली की मेरे साथ अच्छा होने वाला इसके लिए मैं दूसरों का अच्छा करूँगा तो आप अच्छा कीजिए आपके पास वो अच्छी चीज़े आती है तो ये बात यहाँ पर बताई गई है और ऐसा नहीं है यहाँ पर जीवन सारा यह बात बोली है तो मतलब ऐसा नहीं कि मैंने आज कोई अच्छा काम किया ठीक है किसी की मदद की फिर बात में मैंने बोला बस हो गया भी किया उसका मुझे रिटन में कोई फृट मिलेगा आगे जाके अभी कोई जादा अच्छा काम करने के जरूरत नहीं है तो यह बात बहुत ही गलत है क्योंकि आपको पूरे जीवन भर में ऐसा करना है क्योंकि जीवन भर में लाइफ हमारी कॉंस्टन चलती रहती है आप जो भी कारे करते हो इसका आपको अच्छा बुरा दोनों तरीके से क्या होता है रिजल्ट मिल जाता है आगे जाएंगे जीवन नाया मजधार में डोले संभाले कौन जीवन नाया मतलब क्या हमारा लाइफ यहाँ पे आपको इमाजिन करना है कि हमारी जो life है, हमारा जो जीवन है सो वो एक boat के तरह है जो पूरी समुंदर में खड़ी है ये जो सब बाते हैं इस कविता की ये सब अध्यात्मीक बाते हैं या फिर motivational ही बाते हैं तो हमारा जो जीवन है हमारा जो life है तो वो एक boat के जैसा है जो boat मजधार में फसी हुई है मतलब समुंदर में फसी हुई है उसको कोई दिशा नहीं दिख रही है देखिए आप जमीन पे होते हो ना तो आप कहां से भी वे निकाल सकते हो क्योंकि आप चल सकते हो पर जब आप पानी में फस जाते हो और आपको कोई दिशा का ये नहीं होता दिशा समझ में नहीं आती किसी के help नहीं ले सकते आप और वैसे condition आती है जिसको हम लोग दुख बोलते है जिसको हम लोग difficulties, problem बोलते है और कभी न कभी हमारे life में ऐसा phase आता है तो यहाँ पर कभी का ये प्रश्ण है कभी कभी यही अनुभव इसके लिए वो आपको बता रहा है कि कभी कभी ऐसी बात होती है कि जीवन जो नहीं है वो मजदार में डोल रही है मतलब आपको समझ नहीं आ रहा है कि आपको क्या करना है इस टाइम पर आपको क्या करना है कि कौन संभाले ऐसा कभी ने प्रश्ण किया है पर आपको ये मैं आगे बढ़ा के थोड़ा सा और बताती हूं कि ऐसे जब विपरीत परिस्तितियां आती है डिफिकल टाइम आता है तो आपको आपके अच्छे कर्म ही बचाते है आपने जो परोपकार किया है मतलब दुसरों पर उपकार किया है अच्छी बाते की है किसी का मंद आपने संभाला है तो ये जो आपके जो मुल्य है आपके जो तत्व है आपकी जो क्रिया है वो ही आपको इसमें से बाहर निकालने में मदद करती है अलग-अलग वे इसके साथ आगे जाएंगे रंग भी रंगे, रंग संग लेकर आया फागून ओके यहाँ पे जो कवी है हमारे कौन है कवी? विकास जी ओके, सो विकास पर यहाँ यहाँ पे होली का सीजन जो है उसके बारे में बोल रहे है कि फागून, फागून मतलब फागून मन्त होता है हिंदी में जिसको हम इंगलिश में मार्च मैना कहते हैं मार्च मैने में होली आती है, होली का त्योहार आता है तो होली का त्योहार जब आता है तो क्या लेके आता है, बहुत सारे रंग लेके आता है, और ये रंग मतलब किसका प्रतिक होता है, happiness, आपकी जो खूशिया है, उसको रंगों के साथ जाधा connect किया है, तो रंग आपके लाइफ में क्या देते हैं, बहुत बहुत खूशिया देते हैं, तो ये जो भावना है, काटो के बेच खिल खिलाता फूल देता प्रेरणा, यहाँ पर फिर से एक motivational बात कभी ने बोली है कि जो fool होता है for example rose बहुत लोगों को गुलाब का बहुत आकरशन होता है attract होते हैं बहुत लोगों का favorite होता है तो अगर आपने rose देखा है गुलाब का पौधा देखा है तो आपको समझ में आती है एक बात कि वो बहुत ही सुन्दर है उसका fragrance उसका जो गंध है वो भी बहुत ही कमाल का है खुबसूरत दिखने में है फिर भी उसके आजुबाजु में काटे हैं फिर भी वो हमें अच्छा ही लगता है काटो के वज़े से मतलब काटे तो उसका दुरगुण हो गया फिर भी हम लोग उसको प्यार करना छोड़ते हैं क्या नहीं हम लोग काटे निकाल के तोड़ देते हैं पर फूल को नहीं तोड़ते हैं उसकी जो फ्रेग्नेंस होती है या उसका जो टेक्स्चर होता है उसके कोई असर नहीं होता वो उस काटो का तो कभी यही बोलना चाहते हैं कि काटो के बीच में मतलब डिफिकल्ट परिसिती में रहने के बावजूद भी अगर एक फूल खिल सकता है क्योंकि उसको पता है कि काटे डिफिकल्ट सिच्वेशन है तो मुझे खुद पर फोकस करना है ना कि उन काटों पर फोकस करना है तो कि मतलब ऐसा यहाँ पर कभी संदेश देना चाहता है तो कभी यही बोलता है कि अगर काटों के बीच में अगर एक फूल जो है वो उदास नहीं होता वो हर रोज खिल के क्या होता है ब्लॉसम हो जाता है खिल जाता है तो वो हमें प्रेरणा देता है मतलब वो हमें एक बात सिखाता है कि अगर मैं अगर सादा सिंपल सा एक पौधा हूँ अगर मैं ऐसा कर सकता हूँ डिफिकल्ट सिच्वेशन में भी मतलब खुद को मैं खुश रख सकता हूँ तो आप तो कुछ नहीं हो आप इंसान हो आपके हाथ में बहुत शक्ती है तो उसको तो ऐसे ही इजीली उसमें से बाहर आ सकते हूँ ओके सो यह एक्जांपल दिया है बाद में आगे हैं भीतरी कुंठा आखों के द्वार से आई बाहर सो यहां पर देखें कोई भी डिफिकल्ट सिच्वेशन होती है कोई कठी परिस्तितिया होती है घर में कभी गलत बात होती है तो आपको रोना आ जाता है और वो बहुत ही नाच्रल है ऐसा नहीं है कि गल्स और बॉइज में गल्स ही रोनती है या फिर उनको ही रोने का अधिकार है बॉइज को बी स्ट्रॉंग रहना है ऐसा कोई जरूरी बात नहीं है कुछ जरूरी बात नहीं है इ आपके भीतर जो कुण्ठाई है कुण्ठाई याने कि क्या आपकी दिराशा ओके आपका जो निगेटिव नैस है उसके वजह से आप क्या होते हो देखिए अब किरा निराश होने के बाद में आपको रोना आता है क्योंकि आप खुद को इतना अंदर से टोचर करते हो उस बात के लिए जो आप से गलत हो चुकी है और उसके लिए आप खुद को हमेशा टोचर करते हो और फिर आपको निराशा होती है और आपके आखों के द्वारा वो निराशा बाहर आती है अश्रू के रूप में आपके जो आशू होते हैं आशू से वो बा विशाद मन पावन देखिए जो आसू का पानी होता है तो आपने कभी न कभी उसको टेस्ट किया है तो वो कैसा होता है उसकी टेस्ट कैसी होती है तो नमकीन होते है आसू हमारे नमकीन होते है तो खारे जो आसू होते है उससे क्या हमारे जो विशाद है वो धुल जाते है व जब आप रोते हो गारे आसू होते हैं वो क्या करते है वो जो निराशा है निगेटिव檼र्ण करते है वह क्या बन் robić 1 आट कराकव देँ है कि या डूकर én Two ने भी को ये बहुत लोगों ने पूली होगी कि आपsud एक सो के वे से आपके बॉड़ी में से चली जाती है और आपका जो मन होता है वो फिर से प्यॉर होता है तो ये प्रोसेस बहुत ही जरूर है समागे जाते हैं मृत्यू को जीना जीवन विश पीना है जीजी विशा यहाँ पे एक नया शब्द आया है जीजी विशा इसका मतलब होता है कि जीवन के प्रती जो हमारी आसकती होती है उसको बोला है जीजी विशा मृत्यू को जीना मतलब यहाँ पर देखें, दो concept बताया है आपको, कि मृत्यू मतलब जीना और जीवन मतलब विश पीना, ठीक है, इसका मतलब है कि अगर हम लोग जीते हैं, जीते हैं, तो बहुत हमें कश्ट करने पड़ते हैं, और मृत्यू जो होता है, वो क्या होता है, मतलब जीना, जीने कि जो process है, वो मृत्यू से भी ज्यादा कठीन process है, तो अगर मृत्यू आती है, तो कभी-कम भी हम लोग बोल भी देते हैं, कि कठीन परिस्टितियां आती हैं, लाइफ में, तो हम लोग ऐसे बोलते हैं, कि जीने से अच्छा मरना ही है, तो ये बात यहाँ पर कभी बता रह कि जीवन जो है जैसे कि जीवन में बहुत सरे प्रॉब्लेम्स होते हैं तो जीवन जैसे लगता है कि विश पीना है और मृत्यू का मतलब ही अगर मर जाए तो उसी को हम लोग मतलब कभी-कभी जीना मान लेते हैं कि सुकुन से मरे तो ऐसा जीवन की आसकती है उसके बारे में बताया है कि मतलब जीवन में प्रॉब्लेम्स अंगर्ष ये चीज आते ही रहते हैं आपको उनका सामना करना है ये जो बाते हैं कि मृत्यू को आप जीना समझते है और जीवन को विश पीना समझते है वैसा नहीं समझना है आगे जाते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और वीडियो को लाइक कीजिए आगे की है बात मन की पीडा चाई बन बादल बरसी आखे देखें मन की पीडा मतलब हमारे emotions जो हम लोग मानव है मनुष्य जाती में हमने जन्म लिया है मनुष्य मतलब इंसानों का सबसे महत्व पुर्ण जो गुण होता है वो होता है emotions सभी बाते emotions से जोड़ी हुई होती है सो जब भी कोई चीज हमें अच्छी लगती है बुरी लगती है तो उसका परिणाम जो होता है वो मन पे होता है और सभी चीज़े मन से ही चालू होती है हमारे mind तक जाती है जब भी हमारे मन को कोई पीडा पहुँशती है किसी ने कुछ डाटा, कुछ बोला या फिर कुछ ऐसा किया कि आपके मन को तकलीफ होई है तो क्या होता है आपको रोना आता है चाई, बन बादल मतलब जैसे कि आखाश में बादल चाते है बादल सब जगह पे इकटा होते हैं तो बारिष हो जाती है वैसी ही बारिश हमारे मन में होती है कब होती है जब हमारा मन बहुत ही दुखी होता है हमें जब बहुत पीडा होती है तो हमारे भी आखों से पानी बरसना चालू हो जाता है तो यहाँ पे उपमा अलंकार है मतलब यहाँ पे सिमीली दिखाई गई है कि जो बारिश का पानी है वो आपके आसू है ऐसे कभी ने बोला है बाद में आगे जाते हैं चलती साथ पटरियां रेल की फिर भी मौन यहाँ पे देखिए यहाँ पे एक बात और कभी ने हमें कही है कि देखे ट्रेन इस वरी इंपोर्टन तिंग फोर अस अभी लॉकडाउन के कारण ट्रेन बंद हो चुकी है तो हमें उसका इंपोर्टन्स पता चलता है और वैसे भी हमारे लिए सभी के लिए ट्रेन बहुत ही जरूरी थी पहले से ही थी पर उससे भी ज़्यादा जरूरी चीज़ क्या है कि रेल की पटरिया सिर्फ आपके पास रेल गाड़ी है आप उसको चला सकते हैं क्या सडकों पे नहीं चला सकते हैं तो हम उस पत्रियों के बारे में कभी सोचते ही नहीं है जिसके वज़र से वो रेल गाड़ी चलती है और उसका जो place होता है, स्थान होता है, वहां तक वो पहुशती है तो जो महान लोग होते हैं हमारी life में, वो इन पट्रियों के जैसे होते हैं वो हमारे life में होते हैं, बहुत important होते हैं उनके वजह से ही हम एक जगह से, किसी दूसरी जगह पे मतलब प्रगती के तरफ, उचाई के तरफ हम लोग बढ़ते हैं जो जो रेल की पट्रिया होती है, वो कभी चिल्ला के उनकी महानता बताती नहीं लोगों को कि नहीं देखिए हम लोग हैं, इसके लिए ट्रेन चल रही है तो हमारे लाइफ में भी ऐसे महान लोग होते हैं, जैसे कि हमारे पैरेंट्स है या फिर हमारे गुरू है, वो आपके साथ रहते हैं, आपको दिशा दिखाते हैं, आपको संभालते हैं ताकि आप आगे बढ़ों, और वो कभी उनके जो कार्य है, इसका बोल बाला नहीं करतें, उसका क्रेडिट लेना नहीं चाहतें तो ये बात कभी नहीं यहाँ पे आपको बतानी चाही है, ठीक है? आगे जाएंगे, सितारे चिपे बादलों की ओट में सुना आकाश आकाश जब आप देखते हूँ, आपको सभी को स्काइ देखना पसंद होता है, सुबह का भी और रात का भी पर जब यहीं सितारे बादलों की ओट में चिप जाते हैं, मतलब बादलों की पीछे जब चिक जाते है तो आकाश हमें सुना-सुना लगता है, देखिए आप बादल नहीं है, तारे नहीं है, ऐसा जब आप आकाश देखते हैं, पोल्यूशन के कारण मुंबई में तो हमेशा यह वही आसमान आपको देखने को मिलता है, तो यह जो आकाश होता है, वो कुछ महसूस नहीं होता वैसे हमारे समाज में ऐसे लोग है, कुछ गीने चुने, जो बहुत ही क्या है, सितारों जैसे, महत्वपूर्ण है, बहुत ही इंपोर्टन्ट लोग है, जो समाज को क्या करते हैं, एक उच्छाई पे लेके जाते हैं, पूरे वर्ट में भारत जाना जाता है, खास उन के वज़े से जैसे कि टाटा है टाटा इंडस्ट्री बहुत ही क्या है helpful है उनका donation बहुत होता है इंडिया में ऐसे बहुत सारे डॉक्टर एपी जो अब्दुल कलाम हो गए है जिनों ने भारत का नाम रोशन किया ऐसे बहुत सारे सितारे है और उनी के वज़े से हमारा जो आकाश मतलब हमारी जो भारत देश है वो क्या होता है पूरे जग में क्या होता है ब्यूटिफुल दिखता है तो उनके बारे में ये बात बोली है आगे जाएंगे तुमने दिये जिन गीतों को स्वर हुए अमर तुमने दिये मतलब गीतों को स्वर मतलब क्या देखिए इंसान आज है कल नहीं है पर अगर वो कोई कुरुती करके रखता है मतलब कोई अगर वो कार्य करके रखता है उसके नाम पे तो वो अमर हो जाता है मतलब देखिए डॉक्टर एपीजे अभी नहीं है हमारे बीच में पर उन्होंने जो कार्य किया है भारत देश के लिए उन्होंने जो किताबे लिखी है तो उनके कार्यों के वजह से उनके इनोवेशन के वजह से वो अभी भी हमारे बीच जिन्दा है लाइक महात्मा गांधी आपको नहीं लेना है, गीत मतलब कोई भी उनका जो कारिय है, तो ऐसा ही हमें काम करना चाहिए कि पूरा देश उस गीतों के स्वर को, गीत यहाँ पे आपको specially क्यों दिया है, क्योंकि गाने बहुत लोगों के ध्यान में easily रह जाते हैं, इसके लिए exam के तौर पे आपको गीत यह शरब्द दिया है, पर आपको उसका deep meaning भी लेना है, कि आपका जो कारिया है, तुमने दिये, का मतलब आपने इस समाज को क्या दिया, आप बौन हुए, इस समाज में रहे, पर आपने समाज के हित के लिए समाज को क्या दिया, उससे आप जाने जाते हो, और अमर हो जात यहां पर कवी ने कही है तो देखिए इच स्टांजा में हर एक स्टांजा में लेखक मतलब सौरी जो हमारे कवी है वो आपका जो माइंड है वो ब्रॉड करने की बात कह रहे है कि आप बहुत लिमिटेड नार है अपने तक सीमित नार है समाज के बारे में सोचे आपके की है तो आगे जाते हैं सागर में भी रहकर मचली प्यासी ही रही बहुत ही ला जवाब ऐसा यह लास्ट वाला स्टांजा है देखिए यहां पर है सागर सागर मतलब क्या बहुत ही बड़ा यूज डीप ऐसे हम बोलते हैं बहुत ही गहरा होता है सागर सागर याने सी समुं कही है कि सागर में भी रहकर मचली प्यासी ही रही क्योंकि सागर बहुत ही बड़ा है गहरा है पर उसमें पानी जो है वो क्या है नमकीन है उस पानी का हम लोग पीने के लिए इस्तमाल नहीं कर सकते मतलब इतना water का source होने के बावजूद भी सागर का importance कम हो जाता है समुंदर का जो महत्व है वो कम हो जाता है उसके एक दुरगुण से जो कि उसका नमकीन पानी है तो मतलब वो use ही नहीं आ जाता तो इसके लिए ऐसा बोला है उन्होंने तो इसका जो deep meaning जो है वो लेखक ये बताना चाहते है कि कभी कभी क्या होता है हम बहुत ही rich होते कुछ लोग बहुत ही अमीर होते है फिर भी उनके घर में उनके मन में संतोश नहीं होता संतोश आने क कि क्या satisfaction नहीं होता हर वक्त उनके मन में कुछ न कुछ चाहते होती है हर वक्त वो कुछ न कुछ मिलने की कोशिश ही करते रहते हैं मतलब उनके जीवन में ठहराव नहीं आता कितना भी वो अमीर हो जाए कितना भी उनको मिले पैसा हो जवैलरी हो कुछ भी मिले मतलब वो अ समाधानी रहते हैं, तो ये वही बात हो गई कि पूरे सागर में रहके जैसे मचली प्यासी रहती है, वैसे इतनी सारी खुशियां होने के बावजूद, पैसा होने के बावजूद भी जो इनसान होता है, वो क्या रहता है, हमेशा अत्रुप्त रहता है, याने कि क्या होता है unsatisfied रहता है तो ये गलत बात है ये समझने की बात है ऐसा जो पूरा आपने ये poem देखी, पूरक पठन देखा जो मन के बारे में है तो I hope आपको इसका जो meaning है वो समझा होगा मैंने दोनों भी meaning आपको बताया है जो actual meaning है और उसके पीछे जो meaning होता है जिसको deep meaning बोलते है वो भी मैंने आपको बताया आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी poem अच्छी लगी होगी वीडियो को लाइक करना मत भूलिये और subscribe कीज़े channel को जिनोंने नहीं किया है और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीज़े और मैं आशा करती हूँ ये poem आपको अच्छी लगी होगी तो आपके life में ज़रूर इसको apply करेंगे ओके so thank you so much for loving me supporting me and because of you बहुत सरे subscriber हो गए हमारे channel के आपकी बहुत अच्छी-ची comments आती है so please आप comment कीज़े आपके doubts पूचिए मैं उनका जवाब देती हूँ so thank you so much